मैं वारी बसीत आप लोग देख रहे हैं मुंबई ब्रेकिंग नूस ब्यास का पैसा वक्त पर ना देने से नाबालिक की बैल्ट से पिटाई और बेशर्मी की हत्ता पार हो गई उसकी पिटाई करते ही करते बनाया गया वीडियो हम आपको एक वीडियो दिखा रहे हैं उस व जो लग अपडसर भरत होगे में मां स्वाकोफ गण्यों वारी रहा है वारी बालिक कने घ्रियो गए है उस वीडियो में यकर उसकी फो होगे हैं वीडियो मुहिए क्यू करते हिस готов गवारे में जुद्वारा नहीं हुए है जो नागा कैसे हुआ मेरा पैसा परावच सिए तुर्दफ तो देखा आप में व्याज का पैसा व्याज व्याज नहीं पर ना देने पर ना बालिक कि किस तरह बेरहिमी से ये जो औरत है पिटाई कर रहे दरासल मामला कुरला इस्ट का है बरमासल पड़री का जहां पर ये ब्याज माफिया इसका नाम है सना ये लोगों ऐसे ही गोर गरीबों को ब्याज पर देती है पैसा उसके बार इसका कर मारती है या उसके घर में गुस कर मारती है और बैल्ट से मारती है और बेशर्मी की हद तो तब पार हो जाती है जब ये मारते हुए उन लोगों का वीडियो भी बनाती है और उनको वाइरल करने की धमकी देती है ऐसे बहुत सारे वीडियो ऐसे बहुत सारे लोग है जो क इसके खिलाफ आवाद उड़ाना चाहते थे लेकिन उन लोगों के साथ कोई नहीं था तो इतिफाक से ये वीडियो एक यूजर ने हमें सेंड किया और ये बताया कि जो ब्याच कोर माफिया है ये कुरला बरमासेल पट्री पर ये लोगों के साथ लगातार यही जुरूम करत इसने इसका खुलासा किया ऐसे बहुत सारे मडर हो चुके है लेकिन इन ब्याच माफिया ओपर कोई भी रोक नहीं लगती है ब्याच माफिया बिना लाइसंस के बिना पत्र के ऐसे लोगों पर जो गाउं से आते हैं जो घरीब होते हैं उन्हें पैसों की जरूरत होती हैं जरूरत पूरा करते हैं लेकिन अपना ब्याच जो ये चक्री लगा लगा कर उन्हें उनको पूरे से पूरा बरबाद कर देते हैं और जब कोई अगर ब्याच नहीं देता तो ये लोग उसे मारते हैं उसके घर में गुसके जो सामान होता वो भी उढ़ा लेते हैं कुर्ला पे उसका ब्याज ना देने पर महिला बोल बोल कर किस तरह बैल्ट से लगातार मारे जा रही है अब ये भी नहीं पता कि इस बच्चे को जब मारा गया तो ये बच्चा जिन्दा है या मर चुका है क्योंकि ये घर में बुला कर उसे मार सकती है तो और कितने लोगों को मारी होगी और इसका साथ इसका शोहर देता है लोगों ने ये कटित तोर पर आरोप लगाया कि इसका हैस्बन इसका साथ देता है जो के घर में घुस कर मारते हैं घर में बुला कर मारते हैं और वीडियो भी बनाते हैं फिलाल ये मामरा चुनावट्टी पुलीस के हद में आता है अब देखना ही है कि चुनावट्टी पुलीस इस मामले को किस तरह संग्यान में लेती है इस मामले के और भी वीडियो है हमार से लोग इसके खिलाफ हमारे पास आने वाले हैं क्योंकि ये एक नहीं दो नहीं लगातार कहीं लोगों कर ब्याज पर पैसा दे चुकी है और ऐसे कुरला के पट्री पर कसाई वाड़ा में बहुत से ऐसे लोग है जो ब्याज माफिया के नाम पर जाने जाते हैं लोगों का क्राइम देखें लेकिन ये जो क्राइम है ये वहाँ पर फल फूल रहा है बहुत जादा मातरा में फल फूल रहा है वहाँ पर अगर कसाई वाड़ा में जाओगे तो आपको ब्याज कोर माफिया बहुत मिलेंगे जुन्होंने वहाँ के गरीबों को बहुत सारा लूटा है और उन्हें मारते भी लेकिन जो गरीब होते ये पुलिस टेशन जाने से डर लगता है इनको क्यों कोट कछेरी के चकर काट नहीं सकते ये रोज मर्रा का अपना जो काम है वो करके चंद पैसे कमाते है तो ये पुलिस टेशन का चकर नहीं काटने के लिए डर के हमारे अपनी जो भी कमाई है उनको दे देते लेकिन पुलिस प्रसाशन को ऐसे लोगों को जब धर दबोस दिये तो एक बहुत ही बहतरीन कारवाई करनी चीए क्योंकि ये लोग एक दीमक की तरह जो गरीबों को खा रहे है अब देखना ये है कि जो सना नामक जो लेडिस है इस पे कल च इससे ही मिलता जुलता इसी सना का और एक मामला हम आपको दिखाएंगे और ये ज़रूर बताएंगे कि सना पे क्या करवाई है ऐसे और अपडेट के लिए जोड़े जिए मेरे साथ आरीफ अजित मुंबई ब्रेकिंग उससे